कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फाइदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद आशु बहाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी मैं तो मंदिर गई पुजारती की पुजा करते हुए ये खयाला गया मैं तो मंदिर गई पुजारती की पुजा करते हुए ये खयाला गया कभी माँ बाप की सेवा की ही नहीं सिर्फ पुजा के करने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फाइदा मैं तो सत्संग गई गुरुवानी सुनी गुरुवानी को सुन कर खयाला गया जन्म मानव का लेके दया ना करी फिर मानव कैलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फाइदा मैंने दान किया मैंने जप तप किया दान करते हुए ये खयाला गया मैंने दान किया मैंने जप तप किया दान करते हुए ये खयाला गया कभी भूखे को बोजन खिलाया नहीं दान लाखों का करने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फाइदा गंगा नहाने हरी द्वार काशी गया गंगा नहाते ही मन में खयाला गया गंगा नहाने हरी द्वार काशी गया गंगा नाहते ही मन में खयाला गया तन को धोया मगर मन को धोया नहीं फिर गंगा नाहाने से क्या फाइदा तन को धोया मगर मन को धोया नहीं फिर गंगा नाहाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं, बाद अमरित पिलाने से क्या फाइदा मैंने वेद पड़े, मैंने शास्त्र पड़े, शास्त्र पड़ते हुए ये खयाला गया मैंने वेद पड़े, मैंने शास्त्र पड़े, शास्त्र पड़ते हुए ये खयाला गया मैंने ग्यान किसी को बाटा नहीं, फिर ग्यानी कहलाने से क्या फाइदा मैंने ग्यान किसी को बाटा नहीं, फिर ग्यानी कहलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं, बाद अमरित पिलाने से क्या फाइदा मात पिता के ही चरणों में चारों धाम है, आजा आजा यही मुक्ति का धाम है मात पिता के ही चरणों में चारों धाम है, आजा आजा यही मुक्ति का धाम है पिता माता की सेवा की ही नहीं, फिर तिर्थों में जाने से क्या फाइदा मात पिता की सेवा की ही नहीं, फिर तिर्थों में जाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फाइदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद आसु बहाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी